हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। BA 3rd year के अंतर्गत दोस्तों political science में लोक प्रशासन अर्थात public administration पे हमारा सेशन चल रहा था, जिसे कंटिन्यू करते हुए आज हम बात करेंगे O & M पर। ओके, Organisation and method पर दोस्तों। तो Organisation and method मैंने नाम इसलिए लिया है क्योंकि ये, अ, जो परंपरा है इसकी, ये हम अप, हमने अपनाई हुई है, अर्थात भारत ने अपनाई हुई है। भारत और इसके कुछ संबंधी जो देश है उन्होंने अपना रखी है। बाकी अगर अन्य देशों की बात करें, जैसे कि यूएसए की अगर बात करें दोस्तों, तो यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट इसको बोला जाता है। क्लियर है? चलिए तो दोस्तों इसी को वन बाय वन अच्छे से, अ, कुछ बिंदुओं के माध्यम से, जैसे कि अर्थ, प्रकृति, इसकी तकनीक अर्थात प्रक्रिया या फिर इसके गुण दोष, इन चार बिंदुओं के माध्यम से हम आज का टॉपिक करेंगे कंप्लीट। पूरे विस्तार से होगा, कहीं से कहीं तक दोस्तों कोई, अ, कंप्रोमाइज नहीं किया जाएगा इसके नॉलेज को लेकर के। फुल डिटेल क्लासेस है, पूरे विस्तार से जहां जहां संभावना होगी, जिस पक्ष को उठाने की संभावना उस हर एक पक्ष पर हम यहां डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आपके एग्जाम भी कंटिन्यू होने वाले हैं, जल्दी लोक प्रशासन के एग्जाम जो है दोस्तों आने ही वाले आप लोगों के BA 3rd year की political science के। कुछ दोस्तों के तो हो भी चुके हैं, कुछ यूनिवर्सिटियां ले भी चुकी है एग्जाम और कुछ यूनिवर्सिटियां भी अप्रैल में लेने वाली है, तो उन लोगों के लिए सीरीज को कंप्लीट करना जरूरी था। चलिए दोस्तों, इसके अलावा जो नए छात्र हैं जो पहली बार सेशन को देख रहे हैं उनको बता दूं, यूट्यूब पे एक अन्य प्लेटफॉर्म और हमारे द्वारा स्टार्ट किया गया है प्रज्ञान हिंदी करके, जहां पर सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करवाई जा रही है निःशुल्क रूप से, lecture विद नोट्स। डिस्क्रिप्शन में इसकी जो है लिंक मिल जाएगी प्रज्ञान हिंदी की, उसको जाकर एक बार विजिट कर लीजिएगा। अगर आपको लगे तो वहां रुकिए, अन्यथा, अ, आपके पास में ऑप्शन बहुत सारे हैं यूट्यूब पर, कहीं से भी आप तैयारी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, अ, लोक प्रशासन की सीरीज के अंतर्गत हम थर्ड यूनिट को कंटिन्यू कर रहे थे और आज थर्ड यूनिट का आखिरी सेशन हमारा होने जा रहा है, लास्ट सेशन। इसके, इसके बाद में, अ, फोर्थ यूनिट हम स्टार्ट कर देंगे नेक्स्ट सेशन से, अर्थात कल से। ठीक है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, आज के सेशन में, आज के सेशन में हम विशेषकर O & M की जो है, और सबसे पहले हम उसके अर्थ देखेंगे, उसकी प्रकृति किस प्रकार की है, उसकी कार्य करने की जो प्रक्रिया है वो प्रक्रिया कौन सी अपनाता है ये, इसके अलावा क्या गुण है और क्या दोष है, इन पर चर्चा करते हुए इस टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। इस स्लाइड पर दोस्तों मैं आपसे एक, आपको एक एडवाइस और करना चाहता हूं। जब भी आप एग्जाम में आंसर राइटिंग करते हैं ना, तो इस प्रकार का फॉर्मेट अपनाया करें एग्जाम, अ, आंसर को शुरू करने से पहले। आंसर को शुरू करने से पहले जितने भी पॉइंटों में आपको आंसर अंदर लिखना है वो पॉइंट पहले स्टार्टिंग में लिख दीजिए। उससे एग्जामिनर जब कॉपी चेक करता है तो उसको इतना समझ आ जाता है कि आपने पूरे आंसर राइटिंग के तहत क्या लिखा है, जिससे आपका प्रभाव, आपके आंसर का जो प्रभाव है ना, वो और अच्छा और सटीक प्रभाव पड़ता है।
चलिए तो दोस्तों ओ तथा एम, इसको थोड़ा सा पहले व्यवहारिक रूप से इसको एक बार समझ लीजिए तो पूरे लेक्चर में आपको तकलीफ नहीं आएगी। इसका व्यवहारिक पक्ष ये है कि ओ तथा एम और कुछ ना होते हुए बल्कि सिर्फ ये एक सरकारी विभाग है। क्या है? एक सरकारी विभाग है। इस सरकारी विभाग के द्वारा जो है प्रशासन से संबंधित कुछ कार्य किए जाते हैं या अन्य विभागों के संबंध में कुछ कार्य किए जाते हैं। अब चूंकि जैसा मैंने आपको प्रारंभ में बताया कि ओ तथा एम को अमेरिका दूसरे नजरिए से देखता है और ब्रिटेन और भारत जैसे देश अलग नजरिए से देखते हैं, अर्थात इसके कार्य इनको अलग-अलग सौंपे गए हैं प्रत्येक शासन व्यवस्था के द्वारा। तो दो बिंदुओं की, दो पक्षों की हमने बात की है यहां पर। इसका मतलब क्या हुआ, देखिए जो हमारा संगठन तथा प्रणाली है तथा ओ तथा एम है, O & M है, O & M है, इसको जब हम बात करते हैं यूएसए की, यूएसए की अर्थात अमेरिका की अगर बात करें और एक तरफ हम देख लेते हैं ब्रिटेन या भारत, ब्रिटेन और भारत, इंडिया, और भी देश है बहुत सारे, है ना। तो इन दोनों ने अलग-अलग तरीके से O & M को अपनाया हुआ है। अमेरिका इसको अपनाता है दोस्तों व्यापक रूप से, व्यापक रूप से, व्यापक रूप से, और ब्रिटेन या इंडिया इसको अपनाते हैं संकुचित रूप से। इसका मतलब क्या है वो बता देता हूं मैं। संकुचित और व्यापक। समझिए यहां पर यूएसए अर्थात अमेरिका, अमेरिका का जो ये विभाग है O & M का, ये बोलता है इस विभाग को ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन, इसको अमेरिका बोलता है organisation, organisation and management, organisation and management. वहीं ब्रिटेन, इंडिया जो, अ, अन्य देश हैं दोस्तों, ये इसको बोलते हैं organisation and, organisation and method, method. इसको बात, ये विशेष बात है, इसको याद रखिएगा आप लोग, ठीक है ना। तो अब देखिए यहां पर इसे मैनेजमेंट का नाम देकर के अमेरिका ने इसका अर्थ अर्थात इसका जो महत्व है ना वो बहुत ज्यादा बढ़ा दिया है। मतलब ये कि अमेरिकी प्रशासन ओ तथा एम विभाग को बहुत ही ज्यादा महत्व देता है, इसके विशेष और प्रमुख कार्य हैं, और वो प्रमुख कार्य किस रूप में है दोस्तों, मैनेजमेंट के रूप में। मैनेजमेंट का अर्थ यह हुआ कि यूएसए प्रशासन के अंतर्गत जितने भी अन्य विभाग है उन अन्य विभागों का मैनेजमेंट का जो कार्य करता है वो ओ तथा एम विभाग ही करेगा। क्लियर है ना। उसी प्रकार से अब दूसरे पक्ष में जाइए, ब्रिटेन तरफ या इंडिया की तरफ देखें तो इसका जो Organisation and method इसको नाम दिया गया है, ऑर्गेनाइजेशन, संगठन और प्रक्रिया। <clears throat> तो संगठन और प्रक्रिया का अर्थ है यहां पर कि इनके जो अन्य विभाग होंगे उन विभागों की पर जो है एक वॉच डॉग की तरह नजर रखना, उनके कार्यों में सुधार करने के लिए सलाह मात्र देना, सिर्फ सलाह देने का कार्य मात्र ये विभाग करेगा अन्य विभागों को। जिस प्रकार से जब हम अमेरिका की बात कर रहे थे तो अमेरिका में मैनेजमेंट का पूरा कार्य इनको दे दिया था, संगठन बनाने का कार्य, उसको चलाने का कार्य, प्रशासन के संबंधित जितने भी कार्य थे मैनेजमेंट के, वो सारे कार्य इन्होंने ओ और एम विभाग को दे दिए थे। लेकिन जब हम ब्रिटेन या भारत की बात करते हैं दोस्तों, तो यहां पर मैनेजमेंट का कार्य नहीं दिया है, सिर्फ इतना सा कार्य दिया है कि भैया प्रशासन को देखिए, प्रशासन के अन्य विभागों को देखिए, वो किस प्रकार से कार्य कर रहे हैं, और अगर उनके कार्यों में कोई कमी लगती है तो उनको समझाइए, उनको बताइए कि किस प्रकार से उन कार्यों में और ज्यादा सुधार किया जा सकता है, ठीक है ना। तो O & M के जो कार्य होंगे दोस्तों, वो ब्रिटेन या भारत की बात करते हैं तो इसमें उनके जो निर्देश होते हैं उन निर्देशों को थोपा नहीं जा सकता, सिर्फ बताया जा सकता है, सिर्फ उनको जो है आदेशात्मक तो होते हैं, लेकिन उनको मानना आवश्यक नहीं है उन विभागों के द्वारा। तो इसलिए कहा गया है कि भारत के परिप्रेक्ष्य में ओ तथा एम को संकुचित अर्थों में लिया गया है, संकुचित अर्थों में लिया गया है, ठीक है ना। चलिए अब इस विभाग को थोड़ा सा हम थ्योरेटिकल पार्ट में समझने का प्रयास करते हैं, जिससे कि आपका ये कंसेप्ट पूरा क्लियर होते चले। अर्थ अगर आप एक बार अच्छे से समझ गए ना, तो अंदर प्रकृति की बात करें या प्रक्रिया की, गुण दोष वो तो सब अपने आप समझ आ ही जाते हैं। जब मेन कंसेप्ट आपका क्लियर होगा तो बाकी सारे कंसेप्ट अपने आप क्लियर हो जाते हैं, ठीक है ना। चलिए दोस्तों आगे बढ़े उससे पहले आ, मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, क्लास का टाइम तो हमारा आठ बजे का, ये थर्ड ईयर की कोई भी क्लास होगी आठ बजे ही होगी, लेकिन अब कुछ प्रॉब्लम में भी होती है, जैसे कुछ टेक्निकल, कभी कभी टेक्निकल प्रॉब्लम हो जाती है, कभी पारिवारिक समस्या आ जाती है, कभी <laughs> यूट्यूब बाबा भी लेट कर देते हैं, तो कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, इस कारण से लेक्चर कभी-कभी लेट हो जाता है। कि धीरे-धीरे हम टाइम पर आने का प्रयास कर रहे हैं कि धीरे-धीरे जो है टाइम पर क्लासेस होना प्रारंभ हो जाए। मैं फिर से टाइम रिमेंबर करवा दूं आपको, फर्स्ट ईयर की क्लासेस हम तीन बजे लेते हैं दोपहर में, और छः बजे सेकेंड ईयर की क्लास लेते हैं इवनिंग में छः बजे, और इवनिंग में ये आठ बजे आपकी थर्ड ईयर की क्लासेस का टाइम है। चलिए तो दोस्तों अब थोड़ा सा इसका थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ लीजिए, जिससे आपका कंसेप्ट क्लियर होता चले। दोनों पार्ट में आप खोल देता हूं और अब इसको समझिए, एकदम इजी है, इजी वे में पढ़िए, लोड मत लीजिए माइंड पे। देखिए ओ तथा एम शब्द का प्रयोग दो अर्थों में किया जाता है, ये आप जान चुके हैं, व्यापक और संकुचित अर्थ में। जब हम व्यापक अर्थ की बात करते हैं तो सीधा अमेरिका की ओर इशारा होता है, क्योंकि अमेरिका में इसका व्यापक अर्थ का प्रयोग किया गया है और इसको जो है संगठन तथा प्रबंध का नाम दिया गया है, ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट का। तो O for organisation, M for management, ठीक है ना। तो जिसमें प्रबंध की जितनी भी इकाइयां हैं, जितनी भी क्रिया है, जैसे कि प्लानिंग करना, ऑर्गेनाइजेशन करना था, संगठन बनाना, उनके बीच में, संगठन के बीच में समन्वय उत्पादन करना, समन्वय की भावना बढ़ाना, उनको मोटिवेट करना, प्रेरित करना, उनका संचालन करना, उन पर नियंत्रण करना, ये सारे कार्य O & M डिपार्टमेंट के ही है। क्लियर है? तो दोस्तों इतने आवश्यक और महत्वपूर्ण कार्य अमेरिकी प्रशासन ने O & M डिपार्टमेंट को सौंप रखे हैं। इस कारण से कहा जा सकता है कि इस विभाग या इस शब्द का जो है अमेरिका में व्यापक अर्थों में इसका प्रयोग किया जाता है। लेकिन जब हम संकुचित अर्थ की इसकी बात करते हैं तो इसका सीधा इशारा होता है भारत ब्रिटेन जैसे देशों पर या भारत ब्रिटेन जैसे अन्य राष्ट्रमंडलीय देशों पर, क्योंकि यहां पर और एम का संकुचित अर्थ में प्रयोग किया गया है, जिसका संबंध केवल जिसका संबंध केवल लोक निकाय अर्थात सरकारी विभागों के संगठन और उनके कार्य करने की जो प्रक्रिया है मात्र उससे संबंधित है। मतलब भारत ब्रिटेन में हम सिर्फ भारत की बात करते हैं तो भारत में O & M डिपार्टमेंट को, जिसे हम जो है Organisation and method डिपार्टमेंट बोलते हैं, इसको कोई विशेष कार्य ना देते हुए इसे सिर्फ जो अन्य विभाग है उन विभागों के कार्य से संबंधित उन इसको सिर्फ जो है राइट दिए गए हैं, अधिकार दिए गए हैं, ताकि उन कार्यों को वो देख करके उन कार्यों में सुधार लाने का प्रयास कर सके एज अ एडवाइजर। क्लियर है ना? चलिए अब दोस्तों इसकी प्रकृति की हम बात करें तो प्रकृति को हम कुछ बिंदुओं के माध्यम से समझेंगे। वो बिंदु सारे मैं आपके सामने प्रदर्शित कर देता हूं, देखिए एक एक करके खुल रहे हैं सारे बिंदु, है ना। तो पांच पॉइंटों के माध्यम से इन्हें हम कंप्लीट करेंगे। पांचों पॉइंटों में सबसे पहले बात देखिए प्रकृति की बात कर रहे हैं, मतलब अब ये है कि अर्थ हमने समझ लिया है, अब थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, इसकी प्रकृति समझेंगे, इसका नेचर समझेंगे, इसका नेचर किस प्रकार का है। अब नेचर भाई पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, ठीक है ना। तो अब यहां पर <clears throat> यहां पर देखिए इसके नेचर की बात करें तो इसका कार्य जो है कैसा है, सेवा कार्य है, जस्ट लाइक ओनली सर्विस देना, सिर्फ सेवा करना। इसके अलावा सिर्फ परामर्श कर सकता है, आदेश नहीं दे सकता। परामर्श टाइप का एक कार्य है इसका। सकारात्मक कार्य मात्र करेगा, आलोचना नहीं करेगा किसी की। प्रशासन में सुधार करने का ही प्रयास करेगा बस, इससे ज्यादा नहीं कि वो कार्य करना ही चालू कर दे, सिर्फ प्रशासन में सुधार हो इस प्रकार के सिर्फ निर्देश दे सकता है, वो सुझाव दे सकता है। तकनीकी नहीं, अर्थात इसके जितनी भी भाषाएं होगी, अब देखिए यार किसी को अगर परामर्श देगा, समझाएगा तो भाषा का ही प्रयोग करेगा, तो इसके तो अस्त्र शस्त्र सब भाषा ही है ना। तो इसलिए कहा गया है कि इसकी जो लैंग्वेज होगी, जो भाषा होगी, वो एकदम आसान होगी, है ना। इसमें जो है तकनीकी भाषा इसमें इस्तेमाल नहीं होगी और ना रहस्यमय भाषा इस्तेमाल होगी, जिससे कि आम जनता की सोच से परे हो वो, मतलब कोई भी इस भाषा को समझ सके, इतनी आसान होना चाहिए। चलिए एक एक बिंदु करके थोड़ा थोड़ा सा और मैं अंदर डिस्कस करवा देता हूं, जिससे आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर होता चले। ओ तथा एम सेवा कार्य है, क्या है, सेवा कार्य है। तो यहां पर इसका सिर्फ इतना सा मतलब हुआ यहां पर कि ओ तथा एम जो डिपार्टमेंट है, ये इसका कार्य सिर्फ और सिर्फ सेवा करना है, सिर्फ सेवा करना है, किसकी? अन्य विभागों की सेवा करना है, बस इससे ज्यादा कुछ भी काम नहीं है इसका। देखिए इसका कार्य सेवा सेवा के रूप में लिया गया है। ये सरकार के विभिन्न मंत्रालयों को, विभागों और कार्यालयों की कार्य क्षमता में वृद्धि करने के लिए सुझाव देकर उनकी सहायता करता है। सिर्फ इसलिए कहा गया है कि इसका कार्य सिर्फ सेवा करना है, ठीक है ना भाई, सुझाव देकर के उनकी उनकी सहायता करना। जैसे कोई डिपार्टमेंट में कोई अधिकारी उलझ गया भाई, कुछ समझ नहीं आ रहा है कि क्या करे और क्या ना करे, तो वो अधिकारी ओ तथा एम का जो डिपार्टमेंट है उसकी सहायता ले सकता है अपने कार्य निर्णय को संचालित करने के लिए, ठीक है ना। अगला है सिर्फ परामर्श कार्य। परामर्श कार्य ये सिर्फ परामर्श दे सकता है अन्य विभागों को, अपनी इच्छाओं को, अपनी बातों को किसी पर थोप नहीं सकता, सिर्फ परामर्श देने का इसका कार्य है। तो कार्य सिर्फ परामर्श या मंत्रणा देना मात्र इसका कार्य है। नीति निर्धारण से उसका कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ परामर्श देगा, सिर्फ समझाएगा, उसके बाद में चाहे कोई कुछ भी करे उससे कोई मतलब नहीं है। कानून बनाना, नीति का निर्माण करने से उसका कोई लेना देना नहीं है। इसका कार्य स्टाफ संबंधी है, सूत्र संबंधी नहीं। सूत्र संबंधी कार्यों में क्या होता है दोस्तों, नीतियों का निर्धारण होता है, नीतियों संबंधित कार्य किए जाते हैं, कानून निर्माण के कार्य किए जाते हैं, उनका संचालन किया जाता है, लेकिन इससे सूत्र से संबंधित इसका कोई लेना देना नहीं है। क्लियर है। अगला था हमारा, अगला था सकारात्मक कार्य। तो ये जो है इसका कार्य पूरी तरह सकारात्मक होता है, नकारात्मक नहीं होता है। अर्थात ये कि इसकी जो प्रकृति होती है ना वो सुधारात्मक होती है। किसी को भी ये एडवाइस देगा ना तो उसको सुधारने के लिए देगा, उसके कार्य में वृद्धि करने के लिए देगा, कार्य क्षमता में वृद्धि करने के लिए देगा। किसी भी डिपार्टमेंट की आलोचना करके उसको शर्मिंदा करने का कार्य नहीं करेगा कि यार तुमने इतना गंदा काम कर दिया, इतना गलत काम कर दिया, नहीं करना चाहिए था, एक काम करो अब ये करो। इतने लंबी कहानी नहीं बोलेगा वो, डायरेक्टली सिर्फ जो आ, कमी है उस कमी पर फोकस करते हुए उसको सुझाव देगा कि उस कमी को कैसे खत्म किया जा सकता है। दैट्स ऑल. इसी को कहा गया है सकारात्मक कार्य, ठीक है ना। अगला है इसका प्रशासन में सुधार मात्र। तो इसका एकमात्र कार्य है प्रशासन में सुधार करने का, सिर्फ सुधार करने का, आलोचना नहीं कर सकता, आलोचना नहीं कर सकता। तो ओ तथा एम संगठन संबंधी सभी बीमारियों की रामबाण औषधि नहीं है। जैसा कि अमेरिका ने इसको रामबाण औषधि बना दिया है, ऐसा भारत में नहीं बनाया गया इसको। यह इकाई तो कार्य, इस इकाई का कार्य मात्र सुधार के लिए किए गए सरकार के प्रयत्नों का एक एक अंश मात्र है। मतलब कुल मिलाकर के ये कि सरकार ने ये विभाग सिर्फ प्रशासन में कुछ इकाइयों को लेकर सुधार करने के लिए मात्र बनाया है, ठीक है ना, सभी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए नहीं। अत्यधिक रहस्यमय और तकनीकी नहीं होना चाहिए क्या इसकी लैंग्वेज। तो इसके सुझाव जो हैं, जो सुझाव दिए जाते हैं वो अत्यधिक रहस्यमय या तकनीकी बनाने की भूल इनको नहीं करना चाहिए।
उन्हें सामान्य बुद्धि पर आधारित सिफारिशें देनी चाहिए। उनका कार्य इतना अधिक तकनीकी न बन जाए कि केवल विशेषज्ञ ही उसे समझ सके, आम व्यक्ति की समझ से बाहर हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। बल्कि इनका जो सुझाव है वो एकदम सटीक भाषा में होना चाहिए, आसान भाषा में होना चाहिए और प्रत्येक व्यक्ति के समझने योग्य होना चाहिए, रहस्यमय या अत्यधिक तकनीकी नहीं होना चाहिए। क्लियर है? चलिए दोस्तों, अब हम जो है इसकी चर्चा कर चुके हैं, अर्थ प्रकृति पर हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हम बात करेंगे इसकी प्रक्रिया की। इसकी प्रक्रिया मतलब ये काम कैसे करती है, इसकी तकनीकी क्या है। तकनीकी की बात कर लेते हैं। तकनीकी के अंतर्गत भी हम दोस्तों कुछ बिंदुओं का सहारा लेंगे, जैसे कि लेते आए हैं हर एक टॉपिक में, वही पांच पॉइंटों पर फिर हम यहाँ चर्चा करेंगे। इसी प्रकार से आपको आंसर राइटिंग करनी याद रखिए, जिस प्रकार से मैं आपको स्लाइड दिखा रहा हूं ना, इसी प्रकार से आपको एग्जाम में आंसर राइटिंग करना है ना, उसमें कोई चेंजेस नहीं करना। इसी प्रकार से जैसे ही आपने प्रकृति चालू की, प्रकृति का पॉइंट स्टार्ट करने से पहले पांच ही बिंदु जो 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 आप अंदर लिखने वाले हैं वो पहले ही आपने उसको एक टेबल या फिर कहें कि एक डायग्राम में कुछ कैसे भी आम आसान तरीके से भी आप वन बाय वन करके भी लिख सकते हैं, लाइन लाइनों का सहारा लेकर के, लेकिन लिखिए उसको, ठीक है ना। अब जैसे कि हम यहाँ तकनीक प्रक्रिया स्टार्ट करने वाले हैं, तो प्रक्रिया स्टार्ट करें उससे पहले ये पांचों बिंदु पहले ही लिख दीजिए, ठीक है ना। उसके बाद में एक एक करके उनको एक्सप्लेन कीजिए, उससे आप आ, आपके आंसर राइटिंग का प्रभाव उस पर बहुत अच्छा पड़ेगा, नंबर अत्यधिक आने की संभावना रहेगी। चलिए एक एक करके दोस्तों इस पर भी हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, ज्यादा समय नहीं लगेगा, ज्यादा समय तो नहीं लगेगा, लेकिन थोड़ा सा समझ लेंगे तो ज्यादा इजी हो जाता है। सबसे पहला जो इसका कार्य होता है, कैसे कार्य कैसे करता है, ये तो हमने समझ लिया कि सिर्फ आदेश दे, माफ करना, जो है सुझाव दे सकता है, आदेश नहीं देता है। अन्य विभागों के कार्यों में सुधार करने की प्रेरणा वो देता है, अन्य विभागों की कार्य की उनकी क्षमता बढ़े इसके लिए वो ये विशेष कार्य करता है। लेकिन ये करता कैसे है, तो सबसे पहले तो ये सर्वे करेगा। क्या करता है? सबसे पहले ये सर्वे करता है, जितने भी अन्य विभाग है उनका सर्वे करेगा, उनसे संबंधित डाटा अपने पास इकट्ठा करेगा और फिर देखेगा कि कौन से विभाग में कार्य की क्षमता कम होती जा रही है, उस विभाग को फिर ये जो है परामर्श देना प्रारंभ कर देता है। देखिए इसके अंतर्गत सबसे पहले किसी संगठन से संबंधित सभी तथ्यों को इकट्ठा किया जाता है, संकलित किया जाता है। इसके बाद में संगठन और प्रबंध की जो समस्याओं का निर्धारण करके, मतलब ये कि जो उस विभाग संबंधी जिसका डाटा इन्होंने इकट्ठा किया है उस विभाग की समस्याओं को समझा जाता है। उन विभाग की समस्याओं को समझ के उन समस्याओं को टारगेट किया जाता है। टारगेट करने के बाद में कारणों और समाधानों का पता लगाया जाता है। इस प्रकार से ये उनकी मदद करता है। क्लियर हुआ ना? अगला पॉइंट है इसका, अगला पॉइंट था दोस्तों इंस्पेक्शन करना, मतलब निरीक्षण करना। अब देखिए सबसे पहले डाटा इकट्ठा किया, डाटा इकट्ठा करने करने के से क्या हुआ, समस्या का पता चला। अब उस समस्या पर काम करना इन्होंने चालू किया। अब ये निरीक्षण करेंगे, ओ तथा एम शाखा के जो विशेषज्ञ होंगे, जो विशेषज्ञ होंगे इसके जो अधिकारी होंगे, ये विशेषज्ञ कर्मचारियों के काम का निरीक्षण करते हुए उन्हें सहायता देते हैं। जो जिस विभाग का डाटा इन्होंने इकट्ठा किया था, जिस विभाग में इनको समस्या दिखी है, उस विभाग के जो कर्मचारी है वहां जाएंगे, उनका निरीक्षण करेंगे और उन विभागों के कर्मचारी जो काम कर रहे होते हैं उनका निरीक्षण करते हुए निरीक्षण करेंगे और करके और जो उनकी कार्य करने की टेक्निक है या जो प्रक्रिया है जिसमें कहीं पर उनको कमी नजर आ रही है उसे समझाते हुए उनकी सहायता करेंगे। इसका उद्देश्य जो है प्रबंधकों को इस बात में सहायता देना होता है कि किन कारणों से काम में कमी आ रही है, क्योंकि कारण समस्याएं तो यहीं पता कर ली थी ना, समस्याओं के क्या कारण थे और उस कारण के समाधान क्या है, ये सब कुछ पता करके ही यहां पर आए थे निरीक्षण करने के लिए। तो निरीक्षण के दौरान निरीक्षण के दौरान वो उनके जो मैनेजर होंगे, उस डिपार्टमेंट के जो मैनेजर होगा, उससे वो कारण बताएंगे कि भैया आपके काम में जो कमी आ रही है वो किन कारणों से आ रही है और उसका समाधान क्या है, समाधान क्या है उस कारण का। क्लियर है ना? तो इस प्रकार से ये सहायता करते हैं, इंस्पेक्शन करते हैं। अगला हो जाएगा आपका फार्म नियंत्रण। अब देखिए ये एक और बड़ी समस्या है, सिर्फ इंडिया में नहीं पूरे विश्व में समस्या है दोस्तों। हालांकि ये समस्या अब धीरे धीरे कम होती जा रही है। मतलब कागजी कार्यवाही, किसी भी विभाग में जाइए आप, कागजी कार्यवाही बहुत भयानक रूप से मिलती है। अनावश्यक रूप से अन्य अनावश्यक रूप से कई सारे कागजों का मतलब कि फॉर्म के रूप में कागजों का इस्तेमाल हो रहा है और उनका दुरुपयोग हो रहा कुल मिलाकर के। तो अनावश्यक रूप से जहां पर आवश्यकता नहीं है वहां पर भी इसका इस्तेमाल होता है। तो ओ तथा एम डिपार्टमेंट का यहाँ प्रमुख कार्य है कि जो ये अनावश्यक फॉर्म है इनको हटा दिया जाए, इनको हटा जितना अधिकतम हो सके उतना अधिकतम रूप से इसको रिड्यूस किया जाए, कागज के इस्तेमाल को रिड्यूस किया जाए, है ना। तो जो आवश्यक नहीं है उन फॉर्मों को हटाना और आवश्यक फॉर्म के रूप उन जो आवश्यक है उनमें भी सुधार करना। कहीं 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 पर कुछ ऐसे फॉर्म होते हैं जो 20 पेज के हैं, 30 पेज के हैं, तो उनको कितना कम किया जा सकता है वो कम करना, है ना। जो जिनकी जरूरत नहीं उनको हटा देना, ये सुझाव देना, ये स्वयं काम नहीं करता है, ये आकर सुझाव देता है डिपार्टमेंट को, भाई अब जो कागजी कार्रवाई कर रहे हैं तो इसमें ये फॉर्म जरूरत का नहीं है, इसको हटाइए, इसको हमेशा के लिए हटा दीजिए। ये फॉर्म आपका 20 पेज का है, इसको 10 का कीजिए, इसको 5 पेज में कन्वर्ट कीजिए, और हो सके पॉसिबल हो तो फिर टेक्निकली जाइए, इलेक्ट्रॉनिक का इस्तेमाल की इलेक्ट्रॉनिक का इस्तेमाल कीजिए, जिससे कि आपकी ये कागजी कार्रवाई कम हो। तो इस प्रकार के सुझाव भी ये यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं इनको। इसके अलावा कार्य माप, वर्क मेजरमेंट, वर्क मेजरमेंट, तो ये भी इसका प्रमुख कार्य है। ये रीति ऐसी है जिसमें कार्य और इसे करने वाले व्यक्तियों के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। तो इसके अंतर्गत दोस्तों कार्य करने वाले कर्मचारी, कार्य करने वाले कर्मचारी और उसके द्वारा किए जाने वाले काम के बीच में संबंध को देखा जाता है कि ये व्यक्ति कितने इंटरेस्ट के साथ में काम कर रहा है या दबाव में आकर काम कर रहा है या बस काम करते जा रहा है बिना किसी इंटरेस्ट के। तो इस चीज का पता किया जाता है। इसमें यह देखा जाता है कि एक व्यक्ति अपना पूरा कार्य ठीक ढंग से निश्चित समय के भीतर पूरा कर रहा है या नहीं कर रहा है, कर पाता है या नहीं कर पाता है।
इन्हीं चीजों के संबंध को पता लगाया जाता है इसमें। और अगर निर्धारित समय के साथ कर, कर रहा है काम तो फिर ठीक है, नहीं कर पा रहा है तो उन कारणों का पता लगाएंगे कि किस कारण से ऐसा हो रहा है कि व्यक्ति उसमें रुचि नहीं ले रहा है या अनावश्यक रूप से ज्यादा काम उसके सर पर थोप दिया गया है जो वो कर नहीं पा रहा है समय अवधि के अनुसार, तो वो सारी चीजों का पता लगा करके उसमें सुधार करने का इनके द्वारा कार्य किया जाता है। नेक्स्ट एंड लास्ट पॉइंट है इसका दोस्तों, कार्य सरलीकरण। कार्य सरलीकरण ये तो हर जगह होता है और होना भी चाहिए, है ना, और गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में तो होना ही चाहिए। वैसे कार्य बहुत सरलीकरण कर दिया गया है, लेकिन अगर थोड़ी सी ईमानदारी इन विभागों में आ जाए ना, तो वास्तविक रूप से बता रहा हूं बहुत ईजी है सब कामों को करवाना, आराम से करवा सकते हैं, क्योंकि जो इनके पूरा डिपार्टमेंट होता है, पूरा डिपार्टमेंट होता है, इसमें दोस्तों जितने भी जो एम्प्लॉय होते हैं इसके बहुत ज्यादा क्वांटिटी में होते हैं, इजीली इसको हैंडल कर सकते हैं। कार्य का सरलीकरण भी किया जा सकता है, एक से एक विद्वान है इन विभागों में, लेकिन वो अपनी बुद्धि का प्रयोग ही नहीं करना चाहते, क्योंकि सरकारी डिपार्टमेंट में ना प्रॉब्लम ये है। तो प्रक्रिया के सरलीकरण, प्रक्रिया मतलब काम के सरलीकरण द्वारा प्रबंध की बहुत सी समस्याओं पर काबू पाया जा सकता है। ये बिल्कुल ये औचित्य है, ये सत्य है बिल्कुल ही। कार्य सरलीकरण से तात्पर्य यह कि काम करने की कम थकाने वाली विधियों का प्रयोग किया जाए। भाई जिस काम में कम एनर्जी की आवश्यकता हो, ऐसे काम मतलब कोई काम ऐसा किया जा रहा है जिसमें बहुत ज्यादा एनर्जी लग रही है, तो उसको ऐसा मॉडिफाई किया जाए जिसमें एनर्जी कम लगे, है ना। और इसके अंतर्गत कार्यविधि की समस्याओं को, भाई कार्य करने की जो कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उस प्रॉब्लम को सरल भी बनाया जाए, जो समस्या आ रही है उस समस्या को कम किया जाए और मितव्ययिता उसमें बढ़ाई जाए, आसानी और सरलता और जिसमें लोग रुचि लेकर के उस कार्य को करें, इस प्रकार से इंटरेस्टिंग कार्य को बनाने का प्रयास इसके अंतर्गत किया जाता है। क्लियर है? चलिए अब हमारे दोस्तों ये पॉइंट हुआ क्लियर, तीन पॉइंट हम क्लियर कर चुके हैं। चौथा है हमारा गुण और दोष वाला, तो इसमें एक एक करके हम इसको भी डिस्कस करेंगे। पहले हम गुणों की बात करेंगे, कौन कौन से गुण पर हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहला प्रशासनिक सुधार का महत्वपूर्ण साधन, प्रशासन के जितने भी विभाग हैं उन विभागों के सुधार में सुधार करने का सबसे बेहतर साधन जो है O & M प्रणाली है, ओ तथा एम प्रणाली है। इसके अलावा क्रियाविधि को आधुनिकतम बनाने बनाना, तो जो कार्य जिस, जिस परंपरागत रूप से अगर कहीं कार्य किया, किसी विभाग में अगर परंपरागत रूप से कार्य किया जा रहा है तो उस क्रिया विधि को, उस कार्य की जो करने की जो टेक्निक है, जो प्रक्रिया है, उसको परंपरागत छोड़ करके उसे आधुनिक रूप देना भी इसी Method का काम है, इसी Method का काम है। क्लियर है? जिससे कि दोस्तों हम आधुनिक समय में अन्य देशों के साथ में या अन्य टेक्नोलॉजी के साथ में कदम से कदम मिला करके साथ चल सके, अपने राष्ट्र का और अपने समाज का इसके माध्यम से हम विकास कर सके। अगला है अनुभव का भंडार। अनुभव का भंडार कई वर्षों से ऐसे काम कर रहा है, विभिन्न विभागों को सुझाव दे रहा है, कई लंबे समय से इसका प्रयोग होने के कारण अब इसके पास में बहुत सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठी हो चुकी है, इसीलिए इसको अनुभव का भंडार कहा जा रहा है। अगला है, अगला है दोस्तों दोष, तीन दोष पर भी हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। अब दोष मतलब कि इसकी थोड़ी सी आलोचना भी कर ले भाई, तारीफ बहुत सारी कर ली हमने, ज्ञान बहुत सारा इसको लेकर के इकट्ठा कर लिया, तो अब थोड़ी सी इसकी आलोचना भी हो जाए तो थोड़ा सा आनंद भी आएगा। चलिए, पहला है कार्यों में अनावश्यक दोष निकालने की प्रवृत्ति। भाई ये तो हमारे इंडिया के अमर, आ, इंडियन के खून में ही है ये तो, है ना, सभी लोगों के खून में कि कितना भी अच्छा काम कर दीजिए आप लोग, कोई ना कोई आकर बोल ही देगा कि यार तूने ये कमी छोड़ दी इस कार्य में, है ना। कितना भी बेहतर काम कीजिए आप लोग, कितना भी अच्छा काम कीजिए, लेकिन आपको कोई ना कोई ऐसा मिल ही जाएगा जो आपके उस कार्य में कमी हंड्रेड परसेंट बता देगा। हंड्रेड परसेंट कार्य में हालांकि कमी बताएगा पर सुधार करने का तरीका भी बताएगा वो, है ना। तो अब चूंकि खून में है, है ना, इसलिए भाई यहां पर अनावश्यक दोष, भाई जो ओ तथा एम जो प्रणाली है या विभाग है, इसके द्वारा क्या किया जाता है, सिर्फ जो है सुझाव देने का कार्य किया जाता है, है ना। एक तरह से हम अपनी देसी भाषा में बोल सकते हैं ना, अपनी स्थानीय भाषा में चाट की दुकान, कि कोई व्यक्ति हमको बहुत ज्यादा सुझाव देता, बहुत ज्यादा, तो उसको क्या बोलते हैं, अरे यार ये कहाँ से चाटने के लिए आ गया, चाट की दुकान, है ना। तो उसी प्रकार से ये भी हमारे इंडियन गवर्नमेंट के अंतर्गत ये भी एक दुकान है, चाट की दुकान, है ना। जो विभिन्न जो विभाग होते हैं जिनको नहीं आवश्यकता परामर्श की, फिर भी ये परामर्श देने के लिए बस आ खड़े होते हैं कि साहब समझिए, सुनिए, है ना। तो इसलिए जो है इसको यहां कहा गया है कि इस ये जो है बिना मतलब के अनावश्यक रूप से फोकट में ना ये जब बस कमियां निकालेगा वो सुधार करने की बात करता रहेगा बिना मतलब के, जो कि नहीं करना चाहिए, समय की बर्बादी होती है। भाई आप जो सुझाव दे रहे हो उसके अनुसार हमें प्रक्रिया बदलनी पड़ेगी, वो जब प्रक्रिया बदलेंगे तो समय भी जाएगा और पूंजी भी खर्च होगी, है ना। तो अगर कोई परिवर्तन ना हो और इसी प्रकार से अगर कोई विशेष नुकसान नहीं हो रहा है तो हम इसी प्रक्रिया के द्वारा हम अपना कार्य कर सकते हैं। जब कार्य अगर इसी प्रक्रिया के माध्यम से करेंगे तो समय और पैसा दोनों की बचत होगी। क्लियर है? चलिए अगला है दोस्तों, अगला है इसी के अंतर्गत सूत्र अभिकरण के कार्य का संपादन। तो सूत्र अभिकरण मैंने स्टार्टिंग में बताया था आप लोगों को क्या था सूत्र अभिकरण, किससे संबंध था सूत्र अभिकरण का? भाई कानून बनाने से संबंध था इसका, नीतियों का निर्माण करने से संबंध था, ठीक है ना। वो जबकि स्टार्टिंग में कहा था हमने कि ओ तथा एम जो है किससे संबंध रखती है दोस्तों, सूत्र अभिकरण से संबंध नहीं रखती, सिर्फ और सिर्फ सुझाव देने से संबंधित है, ओनली सुझाव देने से संबंधित है। तो इसलिए यहां कहा गया है कि ये जो डिपार्टमेंट होता है ये सुझाव देने के अलावा अपना जो कार्य क्षेत्र है उससे बाहर निकल करके सूत्र अभिकरण में भी घुस जाता है, ये उसमें भी सुझाव देना प्रारंभ कर देता कि नहीं आप जो है सिर्फ ये सुधार तो कर रहे हो, ठीक है ठीक है, आप अपना रूल्स ऐसे बनाओ, अपने जो विभाग है उस विभाग संबंधित रूल बनाने पर भी ये फोकस करवाता है, है ना, और दबाव डालता है। तो O & M जो है स्टाफ कार्य है, ये एक स्टाफ कार्य है, किंतु वे सूत्र अभिकरण की भूमिका अदा करने लग जाते हैं। भाई एक्सपर्ट हो जाते हैं ना बहुत सारे लोग। अब यार कोई विभाग में एक व्यक्ति तो है नहीं, है ना, जिसको अच्छे से समझा दिया जाए। विभाग में बहुत सारे व्यक्ति होते हैं, सबका नेचर अलग अलग होता है चूंकि, तो वो अपने प्रकृति के अनुसार वो कार्य करते हैं। उनको कार्य दिया कुछ और गया है लेकिन करते कुछ और है वहां जाकर के, तो वो एक अलग बात है। तो वे विभाग अध्यक्ष के सहयोगी व मित्र बनने की अपेक्षा उनके प्रतिद्वंदी बन जाते हैं। अब देखिए <clears throat> होता क्या है, जब ये ओ तथा एम प्रणाली के जो विशेषज्ञ होते हैं, जब किसी विभाग में जाते हैं, मंत्रालय में जाते हैं, उनको सुझाव देने के लिए, तो वहां सीधे किसके पास बैठते हैं, उस मैनेजर के पास में, भाई जो उसका प्रमुख है उस विभाग का, उससे बातचीत करते हैं। तो उससे बातचीत करते हुए उसके कार्य में कमी तो निकालेंगे, कार्य में कमी निकालने के बाद में वो उनको सुझाव देंगे कि साहब एक काम कीजिए, आप ऐसा ऐसा कर लीजिए, आपकी कमी दूर हो जाएगी, आपका कार्य अच्छे से चलने लगेगा। तो मैं आ, उन आ, जो भी वो कार्यालय के जो अध्यक्ष थे या हम या मैनेजर का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो प्रबंधक थे, जो मैनेजर थे, वो हाथ जोड़ के बोलेंगे ठीक है साहब आप जाइए, हम जो है ये सुधार करने का प्रयास करेंगे, ठीक है हो जाएगा। फिर बोलेंगे नहीं नहीं एक काम कीजिए, आप जो है आपका मैनेजमेंट क्या है, मैनेजमेंट बताइए मुझे आप, है ना, आपके किस रूल से आप ये काम करवाते हो, क्या नियम है। तो ये सब क्या सूत्र अभिकरण के अंतर्गत आता है। तो इसमें भी वो हस्तक्षेप करने लग जाते हैं और इसको भी बदलने की बदलने पर बात करते हैं, मतलब कि अनावश्यक रूप से उनका समय बर्बाद करते हैं कुल मिलाकर के, तो जो कि उनका नहीं करना चाहिए। जब हम मैनेजर साहब उनको समझाते हैं कि नहीं साहब ऐसा नहीं, इसको ऐसा ही चलाया जा सकता है, तो वो उनसे जो है बहस करना प्रारंभ करते थे। इसलिए यहाँ पर क्या प्रतिद्वंदी की प्रतिद्वंदी वाला शब्द इस्तेमाल किया गया है, ठीक है ना। तो अपने विचार अनुचित रूप से उन पर थोपने का प्रयास करते हैं। क्लियर है। अगला नेक्स्ट एंड लास्ट पॉइंट है प्रविधियों के अंधभक्त। प्रविधियों के अंधभक्त। अब देखिए इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, इसका मतलब क्या हुआ कि इन लोगों के अंतर्गत ऐसी प्रवृत्ति देखी जाती है, ऐसी प्रवृत्ति देखी जाती है कि वो अपने महत्व और गौरव को बढ़ाने के लिए, भाई देखिए क्या होता है कि अभी आप स्टूडेंट हैं, अभी आप जब मैक्सिमम तो आप आ, जो है हिंदी भाषा का इस्तेमाल करते हैं किसी से बातचीत करने के दौरान, लेकिन अगर मान लीजिए कहीं पर आप किसी से मिल रहे हैं और वहां पर आप सिर्फ अंग्रेजी बड़बड़ बड़बड़ अंग्रेजी बोले जा रहे हैं, है ना, तो आपका एक वहां पर प्रभाव छूटेगा। क्योंकि आजकल हमारी परंपरा बन चुकी है कि जो इंग्लिश बोलता है वो बहुत ज्यादा समझदार है, वो जो हिंदी वो हिंदी बोलने वाले को कम से कम पांच से दस मिनट तो उसको ये समझाने में लग जाता है कि भाई मैं भी उतना ही समझदार हूं जितना ये इंग्लिश में बड़बड़ा कर रहा है, है ना। तो ऐसा जरूरी नहीं है, हालांकि नहीं होना चाहिए कि भाषा के आधार पर किसी की गुणवत्ता नहीं आंकी जानी चाहिए, लेकिन इंडिया में हो रहा है, ऐसा ही हो रहा है, जो कि नहीं होना चाहिए। तो ये प्रवृत्ति इन लोगों के अंदर भी होती है, ये प्रवृत्ति इन लोगों के अंदर भी होती है। भले ही कोई सुझाव होता तो सुझाव आसान भाषा में आसान तरीके से दिया जा सकता है, लेकिन ये जानबूझकर उसको टेक्निकली बना देते हैं, तकनीकी बना देंगे, उसको रहस्यमय बना देंगे, सूत्रों के माध्यम से प्रोवाइड करते हैं ताकि वो आसानी समझ नहीं आए। उसका प्रभाव उस पर क्या पड़ता है, अरे यार जिसने ये रिसर्च किया है ना, ये काफी बड़ा अधिकारी, काफी विद्वान है व्यक्ति है यार, वो कितनी खतरनाक लैंग्वेज इसकी समझ ही नहीं पा रहे हैं। तो आम व्यक्तियों की समझ से वो पूरा बाहर रहता है, ऊपर से जाता सर के ऊपर से, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। इसका एक दोष बताया गया है कि जिसमें जो अधिकारी इसमें काम करते हैं, विशेषज्ञ इसमें काम करते हैं, वो अपनी लैंग्वेज को इस प्रकार से इस्तेमाल करते हैं कि आम लोगों की समझ से वो बाहर रहती है, उसको समझने के लिए विशेषज्ञों की ही आवश्यकता पड़ती है, जानबूझकर इसमें डिफिकल्टीज डाली जाती है।
बताइए दोस्तों, क्या ये टॉपिक अब क्लियर नहीं हुआ आपको? ओ तथा एम कोई डिफिकल्ट टॉपिक लगा आप लोगों को? हुआ एकदम क्लियर? मेरे ख्याल से कोई भी डिफिकल्ट इस कुछ भी नहीं है यार, है ना। डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ है, उसको अभी अभी डाउनलोड करके करके और अभी के अभी इसे ना इसका रिवीजन लगाइएगा, तो आपको पूरा कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आपको फिर लगेगा कि हाँ यार ये टॉपिक तो पूरा एकदम स्मूथ है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है ना। चलिए दोस्तों, तो इस टॉपिक से संबंधित कुछ चार पांच प्रश्न है तो इनको एक बार देख लीजिएगा आप लोग, क्लियर है। और नेक्स्ट सेशन में दोस्तों हम यूनिट फोर पर चर्चा करेंगे। यूनिट फोर में पहला टॉपिक उठाएंगे वित्तीय प्रशासन एवं बजट। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लोक प्रशासन के अंतर्गत। एग्जाम को लेकर के तो ये मान लीजिए दोस्तों कि हंड्रेड परसेंट इसमें से आंसर क्वेश्चन आएगा ही आएगा। इसके मॉडल पेपर में मैंने इसमें से आई थिंक दो क्वेश्चन उठाए हैं दोस्तों। इस टॉपिक में से, इस वित्तीय प्रशासन और बजट में से मैंने दो टॉपिक, दो क्वेश्चन लिए हैं, ठीक है ना। आपके लोग जो मैंने मॉडल पेपर अभी परसों नरसों में डिस्कस करवाया था आप लोगों के लिए, तो ये टॉपिक में थोड़ा फोकस बना करके बैठे रहिएगा जिनका एग्जाम अभी होने वाला है, चल रहा है। दोस्तों मैं पूरा प्रयास कर रहा हूं कि अब पर डे एक एक क्लास आपकी ले ली जाएगी, अगर आप बीच में डिस्टर्ब नहीं करते हो तो। बीच में डिस्टर्ब करना का इन द सेंस क्या हुआ कि अभी जैसे ये लेक्चर अपलोड अभी जो हो रहा है ना, अभी डिमांड चालू हो जाएगी, सर उसका पढ़ा दीजिए, इसका पढ़ा दीजिए। यार पहले ये तो पढ़ लो, वो भी पढ़ेंगे, मना नहीं कर रहा हूं मैं आप लोगों से, किसी सब्जेक्ट का मैंने मना नहीं किया है, मैं हर सब्जेक्ट पढ़ाने की आप लोगों को क्षमता रखता हूं, हर सब्जेक्ट आपको पढ़ा सकता हूं, लेकिन मुझे समय तो दीजिए यार, पहले इसको कंप्लीट कर ले, नहीं तो ये फिर से लटक जाएगा। पिछले एक साल से ये सब्जेक्ट यहीं लटका हुआ था, है ना। अब इसको उतारने का प्रयास कर रहे हैं तो थोड़ा सा चलने दो इसको, ये कंप्लीट हो जाए, उसके बाद में फिर दूसरा पार्ट उठाएंगे। इसी प्रकार से इसको स्मूथली चलाएंगे। इकोनॉमी में जानता हूं पूरे यूट्यूब पर आपको थर्ड ईयर की इकोनॉमी नहीं मिलेगी यार, सांख्यिकी तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगी, एक दो टॉपिक मिल जाए वो अलग बात है, एक दो लेक्चर मिल जाए। मैं आपसे प्रोमिस करता हूं फ्री ऑफ कॉस्ट ही इसी प्रकार से इसी ओपन प्लेटफॉर्म पर फ्री ऑफ कॉस्ट ही आपको सांख्यिकी पूरी पढ़ाऊंगा मैं, पूरी गणितीय डाटा का प्रयोग करते हुए सारे फॉर्मूले, सारे सवाल पूरा स्मूथ तरीके से, और इस तरह पढ़ेंगे हम लोग कि पूरा इकोनॉमी एकदम बिल्कुल एक देसी घी का हलवा बन जाए, सटासट नीचे उतरेगा, इतनी आसान करके पढ़ाऊंगा आप लोगों को सांख्यिकी। पर लेकिन मुझे समय दीजिए, एक एक सब्जेक्ट अगर हम पढ़ेंगे ना तो आपके लिए भी अच्छा रहेगा और मेरे लिए भी अच्छा रहेगा, एक लिंक बनी रहेगी, ठीक है ना। अब चूंकि हमें तीनों क्लास संभालनी होती है यार, first year, second year, third year, अब आपके लिए फर्स्ट ईयर को इग्नोर कैसे कर दें बताइए, या सेकंड ईयर वाले बच्चों को इग्नोर कैसे कर दें, भाई उनका भी तो उतना ही दबाव है जितना दबाव आपके ऊपर है एग्जाम का, है ना। तो मुझे सभी को देखकर चलना पड़ता है दोस्तों, एक अकेला टीचर हूं, दिन में सिर्फ तीन सेशन आप लोगों के लिए ले सकता हूं, क्योंकि इसके अलावा अन्य काम भी मेरे पास में होते हैं भाई, अन्य काम भी होते हैं यार, तो इस कारण से, ठीक है ना। तो <clears throat> मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में दोस्तों। और अगर आप प्रॉपरली पढ़ना चाहते हैं एक व्यवस्थित रूप से तो फिर जल्दी से आप टेलीग्राम पर जाइए और वहां ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, है ना। इसमें टेलीग्राम में हर लेक्चर में इसलिए बोलता हूं ताकि आप लोगों को पता चल जाए, अन्यथा आप बाद में बोलते हैं सर नोट्स कहां से डाउनलोड करें, ये कहां से ले, वो कहां से ले, आपकी क्लास कब होती है कब नहीं होती है, हमें कुछ पता ही नहीं है। तो ये जो ग्रुप है ना टेलीग्राम का, यहाँ आपको सब पता चल जाएगा, कुछ भी पूछने का आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जैसे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करोगे तो वहां पर हर एक नोटिफिकेशन आ जाता है।
आज कौन सी क्लास होने वाली है, कौन सी क्लास चल रही है। जैसे इधर यूट्यूब पर अपलोड हुआ वीडियो के वैसे ही फटाक से आपको टेलीग्राम ग्रुप पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है कि साहब ये आपके लेक्चर चल रहा है, इसको ज्वाइन कर लीजिए। सारी बातें आपको वहाँ पता चल जाती है। कोई नोट्स की प्रॉब्लम होती है तो आप वहाँ पर डायरेक्टली मुझे मैसेज करके और नोट्स की डिमांड कर सकते हो, मैं आपको नोट्स वहाँ पर लिंक सेंड कर देता हूँ। ये सारी चीज़ें वहाँ हो जाती हैं, है ना। और वैसे यहाँ पर कमेंट बॉक्स के माध्यम से दोस्तों, यहाँ पर इतना यूट्यूब चैनल पर तो कमेंट बॉक्स के माध्यम से नहीं हो पाता इतना। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन दोस्तों, तब तक धन्यवाद, थैंक यू।